हेलो एवरीवन, मेरा नाम है आशीष और आज हम बात करने वाले हैं ऑल न्यू hyundai Santro 2020 के बारे में। अभी आप ये Santro का स्पोर्ट्स वेरिएंट देख रहे हैं। टोटल चार वेरिएंट्स में आती है, एरा, magna, sports और asta। और काफ़ी अपने सेगमेंट की काफ़ी बेहतरीन कार बन जाती है hyundai Santro। इसमें आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही ट्रांसमिशन मिल जाते हैं, तो काफ़ी बेहतरीन चीज़ हो जाती है कि आप अपने कंफर्ट के हिसाब से इसको ले सकते हैं। इसमें आपको पेट्रोल और CNG दोनों ही ऑप्शन मिल जाते हैं, तो ये आपको चलाने में भी काफ़ी किफ़ायती होने वाली है। Hyundai Santro में आपको तीन साल और अनलिमिटेड किलोमीटर तक की वारंटी मिल जाती है और तीन साल का आपको रोड साइड असिस्टेंट भी मिलता है, तो ये काफ़ी बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर इसके हम सेफ्टी फीचर्स की अगर बात कर लें तो आपको उसमें A B S with E B D, central locking, power door locks, child safety locks, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, anti theft device, speed alert, speed sensing auto door lock और लगभग दो एयरबैग आपको इसमें मिल जाते हैं। तो ये भी काफ़ी सेफ्टी फीचर्स भी आपको काफ़ी मिल जाते हैं और, और काफ़ी किफ़ायती आपके लिए बन जाती है अपने सेगमेंट की। बात कर लेते हैं फ्रंट प्रोफाइल की, तो यहाँ पे Hyundai का आपको लोगो मिल जाता है। नीचे आपको ब्लैक फिनिश में ग्रिल मिल जाती है, जिसमें जो है क्रोम फिनिश भी दी हुई है, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। यहाँ पे हेलोजन आपको हेडलैम्प्स मिल जाते हैं विद टर्निंग इंडिकेटर्स। नीचे आपको फॉग लैम्प भी मिल जाते हैं इस वाले वेरिएंट में। अगर आप इससे नीचे वाले magna वगैरह में जाएंगे तो आपको फॉग लैम्प नहीं मिलता है। तो फ्रंट से काफ़ी बेहतरीन लगती है गाड़ी और ऊपर से भी आप पूरा प्रोफाइल देख सकते हैं, काफ़ी लुक्स वाइज काफ़ी बेहतरीन लग रही है। अगर साइड प्रोफाइल की बात कर लें तो आपको यहाँ पे चौदह इंच के स्टील रिम्स मिल जाते हैं। इस वाले वेरिएंट में आपको व्हील कवर भी ऑफर करती है Hyundai। यहाँ पे आपको बॉडी कलर्ड ओ आर मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन लग रहे हैं और अंदर से आप इलेक्ट्रिकली एडजस्टेड भी कर सकते हैं इनको। और बैक प्रोफाइल काफ़ी कुछ ऐसा दिखता है hyundai Santro का। गाड़ी की जो टोटल लेंथ है वो 3.6 मीटर है। गाड़ी की अगर हाइट की बात कर लें तो 1.5 मीटर आपको टोटल हाइट मिल जाती है hyundai Santro की। यहाँ पे ऐसे कुछ आपको हेलोजन टेल लैम्प्स मिल जाते हैं, जिनका प्रोफाइल कुछ ऐसा है। 60% हाई स्ट्रेंथ स्टील बॉडी से बनी है hyundai Santro। यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स की बैजिंग मिल जाती है। वाइट कलर में आपको ऐसा कुछ प्रोफाइल मिल जाता है बैक प्रोफाइल hyundai Santro का। यहाँ पे Hyundai का आपको लोगो मिल जाता है बड़ा सा, जो कि सेंटर में बिल्कुल दिया हुआ है। यहाँ पे आपको जो है ऊपर आपको हाई माउंट स्टॉप लाइट मिल जाती है, शार्क फिन एंटीना वगैरह नहीं दिया हुआ है। और डिफॉगर भी आपको मिल जाता है इस वाले वेरिएंट में। यहाँ पे आपको Santro की बैजिंग मिल जाती है और इधर ऐसे कुछ टेल लैम्प्स दिए हैं। नीचे आपको यहाँ पे रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं दो, और नीचे आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं। और ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी ठीक ठाक है अपने सेगमेंट और प्राइस के हिसाब से। और चलते हैं इसका बूट खोलते हैं और देखते हैं कितना क्या स्पेस ऑफर किया Hyundai ने। तो यहाँ पे आपको 235 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है hyundai Santro में, जो कि अपने सेगमेंट के हिसाब से ठीक ठाक है। यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है टूल किट के साथ में। लो लाइट की वजह से थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो रही होगी देखने में।
ऊपर आपको पार्सल ट्रे यहाँ पे मिल जाती है जिसको आप हटा भी सकते हैं, जिससे कि स्पेस और बढ़ जाएगा। चलिए बूट को करते हैं बंद और ऐसा कुछ आपको पूरा पीछे से दिखती है Hyundai Santro. लेंथ आपको इसको, इसकी आपको 3.6 मीटर मिल जाती है। चलिए इसके रियर डोर ओपन करके देखते हैं। तो ऐसे कुछ आपको बॉडी कलर आपको डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। ऐसा कुछ आपको पूरा डोर पैनल मिल जाता है डुअल टोन कलर में। बेज एंड ब्लैक कलर आपको फिनिश मिल जाती है। यहाँ पे ब्लैक कलर में डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। यहाँ पे पावर विंडो के कंट्रोल्स दिए हुए हैं। ऐसे कुछ आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाते हैं। नीचे आपको बॉटल होल्डर की प्लेसमेंट मिल जाती है और स्पीकर भी आपको मिल जाता है इसमें। ऐसा कुछ रियर कंपार्टमेंट पूरा दिखता है बाहर से। चलिए अंदर बैठ के देखते हैं क्या कुछ स्पेस आपको मिलता है। तो लेग रूम काफ़ी बेहतरीन है गाड़ी का, अपने सेगमेंट के हिसाब से ठीक ठाक है, बहुत बढ़िया नहीं कह सकता हूँ, बट यह है तीन बंदे अगर पतले दुबले हैं तो आराम से बैठ सकते हैं। यहाँ पे कुछ ऐसे रियर एसी वेंट्स आपको मिल जाते हैं इस वाले वेरिएंट में। आप नीचे वाले में जाएंगे तो, तो आपको नहीं मिलते हैं। यहाँ पे आपको ऐसे कुछ पार्सल ट्रे मिल जाती है जिसमें छोटा मोटा आप सामान रख सकते हैं। यहाँ पे आपको लाइट्स दी हुई हैं। पीछे से कुछ ऐसा दिखता है पूरा डैशबोर्ड Hyundai Santro का। डुअल टोन कलर में आपको पूरा interior मिल जाता है hyundai Santro में। ऊपर आपको ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं। अब चलते हैं आगे के डोर्स पे, देखते हैं क्या कुछ आपको ऑफर किया Hyundai ने। तो यहाँ पे कोई कीलेस एंट्री वगैरह आपको नहीं मिलने वाली है। ऐसा कुछ आपको डुअल टोन कलर पूरा मिल जाता है, बेज एंड ब्लैक कलर। और यहाँ पे आपको ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। नीचे आपको स्पीकर एंड बॉटल होल्डर की प्लेसमेंट मिल जाती है। तो रियर फ्रंट कंपार्टमेंट पूरा ऐसा कुछ आपको मिल जाता है। फैब्रिक अपॉस्ट्री मिलती है और यहाँ पे मैनुअल सीट्स आपको मिल जाती हैं। यहाँ पे फ्यूल और, और बूट ओपनर मिल जाता है। यहाँ पे ओ आर वी एम को आप एडजस्ट करने के कंट्रोल्स दिए हुए हैं और लाइट को एडजस्ट करने के कंट्रोल्स। यहाँ पे ऐसे कुछ एसी वेंट्स मिल जाते हैं आपको। पूरा ऐसा कुछ प्रोफाइल आपको फ्रंट डैशबोर्ड मिलता है। चलिए अंदर बैठ देखते हैं कितना क्या स्पेस दिया हुआ है। तो पूरा डैशबोर्ड आपको ऐसा कुछ मिल जाता है डुअल टोन कलर में। बेज एंड ब्लैक कलर आपको पूरा interior में आपको मिल जाता है। स्टीयरिंग भी काफ़ी बेहतरीन है और विजिबिलिटी भी काफ़ी ठीक ठाक है अपने सेगमेंट के हिसाब से। तो ऐसा कुछ आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है जिसमें एनालॉग स्पीडो और टेकोमीटर दिया हुआ है और 6.35 सेंटीमीटर की एमआईडी मिल जाती है जिसमें आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह मिल जाती हैं और सारी चेक लाइट्स इसमें दी हुई हैं। ऐसा कुछ स्टीयरिंग दिया हुआ है जिसमें इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, कॉल को उठाने के यहाँ पे कंट्रोल्स मिल जाते हैं, Hyundai की ब्रांडिंग दी हुई है, एमआईडी के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए हुए हैं आपको। इधर वाइपर एंड हेडलाइट के कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाते हैं आपको।
इधर आपको 6.95 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, जो कि एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले सबको सपोर्ट करता है ये। तो ये काफ़ी बेहतरीन चीज़ बन जाती है। और ब्लूटूथ और ऑक्स सबको सपोर्ट करता है ये। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक नहीं है, आपको मैनुअल आपको यहाँ पे एसी मिल जाता है। यहाँ पे फाइव गियर मैनुअल ट्रांसमिशन आपको मिल जाता है, आपको ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे। ऐसे कुछ आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, डोर्स पे आपको नहीं मिलते हैं। ऐसे कुछ हैंड ब्रेक मिल जाती है hyundai Santro में। ग्लव बॉक्स आप देख रहे होंगे, ऐसा कुछ स्पेस आपको ऑफर किया गया है। थोड़ा सा लो लाइट की वजह से आपको प्रॉब्लम हो रही होगी थोड़ा देखने में। ऐसा कुछ आपको पूरा डैशबोर्ड मिल जाता है फ्रंट में। यहाँ ऊपर आपको कोई वैनिटी मिरर वगैरह नहीं मिलता है। यहाँ पे मैनुअल डे नाइट I R भी मिल जाता है। इधर भी आपको मिरर वगैरह नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको माइक की प्लेसमेंट मिल जाती है। तो पूरा interior काफ़ी बेहतरीन लगता है डुअल टोन कलर में, और बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी ठीक ठाक है। अगर Hyundai Santro के इंजन स्पेक्स की बात कर ली जाए तो इसमें आपको वन लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि एक हज़ार छियासी सी सी का होता है, जो सिक्सटी एट बी एच पी की पावर देता है और नाइन्टी नाइन एन एम का टॉर्क देता है। वही अगर आप इसका सी एन जी वेरिएंट लेते हैं तो इसमें आपको फिफ्टी नाइन बी एच पी की पावर मिलती है और एट्टी फाइव एन एम का टॉर्क मिलता है। पेट्रोल में आपको बीस का और सी एन जी में लगभग आपको तीस का माइलेज आपको ऑफर करती है Hyundai। तो अपने सेगमेंट की काफ़ी बेहतरीन कार बन जाती है hyundai Santro। अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की, तो ये चार लाख तिरसठ हज़ार से स्टार्ट होता है और जिसका जो टॉप एंड वेरिएंट है पाँच लाख निन्यानवे हज़ार तक जाता है। अभी आप ये जो स्पोर्ट्स वेरिएंट देख रहे हैं, इसकी एक्स शोरूम प्राइस जो है पाँच लाख इक्यावन हज़ार है। जो ऑन रोड लखनऊ की बात करें तो जो छः लाख उनतालीस हज़ार तक जाता है। अगर आप इसका सी एन जी वेरिएंट लेते हैं तो पाँच लाख निन्यानवे हज़ार आपका आपको मिलता है और ऑन रोड लखनऊ की बात की जाए तो आपको छः लाख अस्सी हज़ार तक का ऑन रोड पड़ जाता है। तो अपने सेगमेंट की काफ़ी बेहतरीन कार बन जाती है hyundai Santro और काफ़ी फीचर्स के साथ भी आती है और प्राइस रेंज के हिसाब से भी काफ़ी बेहतरीन है। तो कैसी लगी आप hyundai Santro कमेंट करके जरूर बताइएगा। And special thanks to J S B Hyundai Gomti Nagar Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Hyundai cars visit this showroom और डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा, आप कॉल करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। तो कैसी लगी आपको hyundai Santro कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लिए मैं कार से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.